बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से गाँव में एक बुद्धिमान शिक्षक रहते थे, जिन्होंने अपने छात्रों को जीवन के मौलिक सिख सिखाई। एक दिन एक छात्र ने उनसे पूछा, शिक्षक जी, हमें सच्चाई की अहमियत क्या है? शिक्षक ने मुस्कुराते हुए कहा, आओ, मैं तुम्हें एक कहानी से सिखाता हूँ। गाँव के पास एक जंगल था, जिसमें एक बड़ा पेड़ अकेला खड़ा था। यह पेड़ हमेशा हरित और सुंदर था। शिक्षक ने छात्रों को बताया कि यह पेड़ सच्चाई का प्रतीक है। एक दिन छात्रों ने उस पेड़ के पास जाकर पूछा, यह पेड़ हमेशा हरा क्यों रहता है? शिक्षक ने जवाब दिया, इस पेड़ का रहना हमें सिखाता है कि सच्चाई में हमें हमेशा हरित और सकारात्मक रहना चाहिए, चाहे जैसा भी हो। हमें कभी भी झूठ नहीं बोलना चाहिए और हमेशा सच्चाई के मार्ग पर चलना चाहिए। छात्रों ने उस दिन से सच्चाई का महत्व समझा और उन्होंने अपने जीवन में सच्चाई के मार्ग पर चलकर देखा कैसे उनका जीवन हरित और सुखद बन गया।